हेलो स्टुडेंट्स टुडे विल से अबाट स्टेंडर नाइट मैट्स वन लेसन फिफ्थ है लिनियर एक्वेशन्स इन टू अर उसकी आज हम प्रैक्टिस सेट 5.2 यह देखने वाले है तो फटा फट पूरे वीडियो आपने देखना है इसको सॉल्व करना है और आपने इ रैकेट करे देख यह हम तो उसमें कुछ 5K और कुछ 10R रूपीय के नोट से टो टोटल अमांट अगर देखी जाए को $350 है सब्सक्राइब करना है तो चलो सबसे पहले हम कुछ Animals लेते हैं तो लेट एक्स बी नंबर ओफ फाइव रूपी नोट पाइव रूपी नोट सबोस एक्स है तो फिर वाइव बी दा नंबर ओफ 10 रूपी नोट ठीक है तो एक्स ये लिए हमने 5 रूपी नोट और वाइव ये लिए हमने 10 रूपी नोट फिर आप टोटल अमाउंट कितना है टोटल अमाउंट 350 यह amount कब बना जब आपने 5 rupees के note लिए plus आपने 10 rupees के note लिए ठीक है यह तो हो गया note का number पर आपने को amount का number चाहिए इसलिए 5 rupees के note कितने हो गया 5x और 10 rupees के note 10y है ना क्योंकि 10 rupees का 1 भी note अगर लिए आपने तो 10 into 1 10 तो 10 rupees हो जाएंगे ना तो इसलिए 5x plus 10y is equal to 350 यह हमारी first condition बन चुकी है और second condition बन रही है के 5 rupees के जितने note से वो 10 कम है तो 10 rupees note 10 rupees note से 5 rupees note 10 कम है जितने 5 rupees के note है यह 10 rupees 10 rupees से कम है 10 number से कम है कब जब हम 10 rupees के note लेंगे ठीक है तो x is equal to 2y minus 10 हेंस x minus 2y is equal to minus 10 यह हमारा second question बनेगा अब हम करेंगे इसको multiply multiply equation second by 5 equation second को 5 से multiply करेंगे हम so 5 x minus 10 y is equal to minus 50 okay okay now now by 1 plus 3 यह जो है third equation बन गा है 1 plus 3 करने के बाद क्या मिलेगा हमे so 5 x plus 10 y is equal to 350 plus 5 x minus 10 y is equal to minus 50 ठीक है so 5 x plus 5 x plus 5 x 10 x plus 10 y minus 10 y cancel 350 minus 50 300 so x is equal to 30 यह x आ गया 30 नब पूट x is equal to 30 in equation second यह equation second में हम रखेंगे so x minus 2 y is equal to minus 10 30 minus 2 y is equal to minus 10 minus 2 y is equal to minus 10 minus 30 minus 2 y is equal to minus 40 hence y is equal to 20 ठीक है तो y की value आ गई 20 क्यूंका minus minus cancel हो गए और यह 40 वहाँ पर जाके divide by 2 हो गया है हम पर है न so x मतलब हमने लिए थे 5 रूपी 0 so hence number of 5 रूपी note is equal to 30 and number of 10 रूपी note is equal to 20 ठीक है तो इस तोरह से हम इसको solve कर लेते हैं question second देखेंगे हम question second है the denominator of a fraction is one less than twice its numerator एक fraction है जिसका denominator नहीं गया एक से small है जब आप numerator की double करते हो if one is added to a numerator अगर numerator में आपने one add कर दिया और denominator में भी अगर आपने one add कर दिया तो ratio हो जाएगा numerator is to denominator का 3 is to 5 you so find that fraction हो fraction आपको find out करना है so let x be the numerator and y be the denominator ठीक है एक से numerator हम कंसिडर करेंगे और y को denominator कंसिडर करेंगे हेंस फ्रेक्शन क्या बन जाएगा एक सपोन वाई आप फर्स कंडिशन देखेंगे फर्स कंडिशन यह कहिती है के जो डिनॉमिनेटर है यह अगर नूमरेटर के डबल कर देंगे तो उससे वन से कम है इसलिए वन को add कर दिया हमने हेंस 2x-y is equal to minus 1 यह हो गया हमारा फर्स्ट एक्वेशन सेकंड कंडिशन के हिसाब से सेकंड कंडिशन यह कहिती है के नूमरेटर में अगर वन अड़ कर दिया और डिनॉमिनेटर में अगर वन अड़ कर दिया तो वो बन जाएगा 1 is to 2 ratio सो 2x plus 2 is equal to y plus 1 हैंस 2x minus y is equal to minus 1 यह हो गया हमारा सेकंड एक्वेशन सो 1 is equal to 2 मेंस कंडिशन यह को सेम आ गई है ना सो हमेंनी के infinite fraction मिलते है अगर हम x की value different different लेते हैं so if hence if x is equal to 1 we get y is equal to 3 x 1 लेकर देखो 1 2 plus 2 1s are 2 2 plus 1 4 4 minus 1 3 y is equal to 3 if x is equal to 2 we get y is equal to 5 इसलिए fraction कौन सा रहेगा the fractions are 1 by 3, 2 by 5, 3 by 7, 8 and thereafter तो इसका answer infinite form में आएगा क्योंकि condition दे को सेम आ गई, सेम आ गई इसका मतलब इसका answer infinite रहे सकते है इसलिए हमने वैसे consider उसको किया है इसके बाद question third देखेंगे the sum of ages of Priyanka and Deepika is 34 years Priyanka और Deepika का age 34 years है Priyanka elder है Deepika से 6 years है to find their ages so let x be the age of Deepika and y be the age of Priyanka का ठीक है so first condition क्या कहेगी x plus y is equal to 34 यह तो first condition है क्योंकि addition दोनों की 34 years और second condition कहिती है कि DP का यह छोटी है 6 years से Priyanka ठीक है इसको हम x minus y is equal to minus 6 ऐसा लेंगे अब हम करेंगे 1 plus 2 so x plus y is equal to 34 x minus y is equal to minus 6 दोनों के addition 2x minus plus y cancel 34 minus 6 28 so x is equal to 14 so x is equal to 14 यहां पर रखेंगे 15 put x is equal to 14 in equation 1 so x plus y is equal to 34 यह हमरे equation था so 14 plus y is equal to 34 y is equal to 34 minus 14 hence y is equal to 20 so age of DP का is equal to x is equal to 14 years और age of Priyanka is equal to y is equal to 20 years ठीक है इस ताइप से हम इसको solve कर लेंगे उसके बाद है question 4th है the total number of lions and peacocks in a certain zoo is 50 lions और peacocks ये एक zoo में है और जिनका number है 50 और total number उनके legs के है 140 तो find the number of lions and peacocks तो उनके पाइडो के अगर counting की जाए तो वो 140 होगी तो lions और peacocks कितने है so let x be the number of lions and y peacocks समझो x ये lions के number और y peacocks का number है so first condition कहिती है x plus y is equal to 50 second condition कहिती है कि उनके पैरो का numbers कितना है count किये तो 140 ठीक है अब lion को कितने legs रहते है 4 so 4x peacock को कितने लेख रहेगे तो 2 so 2y 4x plus 2y is equal to 140 so multiply करेंगे first equation यह हो गया second first equation को 4 से multiply करेंगे multiply equation 1 by 4 equation 1 को 4 से multiply करो आप so 4x plus 4y is equal to 200 यह हो गया third equation अब हम करेंगे subtraction subtracting equation 2 from 3 3 में से equation 2 को हम minus करेंगे so 4x plus 4y is equal to 200 minus 4x plus 2y is equal to 140 यह हो गया minus यह हो गया minus 4x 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 minus 4x 0 4x minus 2y 2y is equal to 200 minus 140 60 so y is equal to 30 आ गया है अब पूट y is equal to 30 in equation 1 first equation में रखेंगे हम so x plus y is equal to 50 x plus 30 is equal to 50 so x is equal to 20 and x की वाल्यू 20 आ गई है चो के हमने लिए थे so number of loyans in zoo is equal to 20 and number of peacocks in zoo is equal to 30 peacocks 30 थे और loyans यह 20 थे ओके उसके बाद है question 5th Sanjay gets fixed monthly income every year हर साल Sanjay को एक fixed monthly income मिलती है and there is a certain increment in his salary और उसके salary में हर मन्त की एक certain increment है 4 साल बाद उसकी monthly salary थी 4500 और 10 साल के बाद उसकी monthly salary हो गई 5400 तो उसकी original salary और yearly increment यह हमको देखना है so let x be the sunrise fixed salary suppose x यह उसकी salary होगी और y be the yearly sorry माने मन्तली कहा था yearly increment okay so first condition के इसाब से और second condition के इसाब से क्या होगा वो देखेंगे हम first condition कहती है कि 4 साल बाद की जो increment उसकी fixed salary और 4 साल बाद की जो increment है यह मिला कर 4500 हो गया था और second है उसकी जो fixed income है और 10 साल बाद 5400 हो गया था okay so subtraction करेंगे हम subtracting equation 2 sorry 1 from 2 1 यह 2 में से subtract करेंगे x plus 10 y is equal to 5400 और x plus 4 y is equal to 4500 okay तो यह हो गया 6 y क्योंकि यह minus is equal to 900 so y is equal to 150 y is equal to 150 आ गया है अब put करेंगे हम put y is equal to 150 in equation 1 first equation में रखेंगे x plus 4 y is equal to 4500 x plus 4 into 150 is equal to 4500 so x plus 600 is equal to 4500 x is equal to 4500 minus 600 hence x is equal to 3900 यह उसकी fixed salary हो गई जो की x की value है hence is equal to 3900 रूपीज और yearly increment उसकी yearly increment है 150 रूपी ठीक है तो इस तरह से हम इसको solve कर लेंगे आपको main इसमें क्या है को conditions के हिसाब से आपको x और y क्या होना चाहिए यह लिगना और उस पर से आपको equations create करना यह इसमें importance है और उसके बाद में तो फिर आपको solution आई जाएगा है ना add करना है subtraction करना है या substitution भी रख सकते हो आप question 6 है the price of 3 chairs and 2 tables 3 chairs और 2 tables इनकी price है 4,500 रुपीज और 5 chairs और 3 tables इनकी price है 7,000 रुपीज तो 2 chairs और 2 table इनकी price आपको पता करनी है so let x be price of one chair and y be that of y be of one table एक chair की price suppose x है और एक table की y है so first condition क्या कहती है कि 3 chairs plus 2 table इनकी price है 4,500 second condition क्या कहेगी कि 5 chairs plus 3 table is equal to 7,000 रुपीज ठीक है so now हमें इसको cut करना होगा so cut करने के लिए तो हमें ऐसा कोई problem इसमें दिख नहीं रहा है इसलिए हमको इस नंबर को 5 से और इस नंबर को 3 से multiply करना होगा so multiply equation 1 by 3 3 से multiply करने के बाद 9 sorry 5 से 5 से multiply करने के बाद 15 x plus 10 y is equal to 00 22,500 यह होगा हमारा third equation और multiply equation 2 by 3 से इसको 3 से multiply करेंगे हम so 15 x plus 9 y is equal to 21,000 यह होगा fourth अब हम subtract करेंगे subtracting equation 4 from 3 4 को 3 में से subtract करेंगे हम so 15 x plus 10 y is equal to 22,500 minus 15 x plus 9 y is equal to 21,000 okay so 15 x 15 x 0 10 minus 9 y 0051, 1500 यह बचे है so y की value आ गई 1500 so put y is equal to 1500 in equation 1 equation 1 में हम रखेंगे यह equation के अंदर so 3 x plus 2 y is equal to 4500 3 x plus 2 into 1500 is equal to 4500 so 3 x is equal to 4500 or minus 3000 so 3 x is equal to 1500 so x is equal to 500 x की value आगी 500 or y की value आगी 1500 so price of one chair is equal to x is equal to 500 hence 2 chairs is equal to 500 into 2 is equal to 1 sorry 10,000 आगी 1000 इसके बाद price of one table is equal to y is equal to 1500 hence 2 tables 2 tables की price कितनी रहेगी 2 x 1000 500 is equal to 3000 hence hence price of 2 chairs and 2 tables is equal to 1000 plus 3000 is equal to 4000 Rs. 4000 में 2 table और 2 chairs आजाएंगे so इसके बाद है question 7th question 7th यह कहता है the sum of digits in a two digit number 2 digit number है उनकी जो sum है यह 9 होगी number obtained by interchanging the digit or digits को हमने interchange कर दिया तो वो जो original number है उससे वो 27 से bigger रहेगा so find the two digit number so वो दो digit number हमको find out करना है so let x be the digit in 10th place and y be the digit in units place so y यह unit place से हो digit है hence original number is equal to 10x plus y 10x plus y यह original हो जाएगा उसके बाद number formed by interchanging the digits यह हो जाएगा 10y plus x okay so sum of digits is equal to x plus y is equal to यह हमको 9 देकर है so second condition क्या कहिती है यह तो थी first condition second कहिती है कि interchange अगर कर दी आपने 10y plus x तो जो original number था है 10x plus y उससे यह number 27 से जादा है तो यह हो गया हमारी second condition so 10y minus 10x plus x minus y is equal to 27 minus 9x plus 9y is equal to 27 7 so x minus y is equal to minus 9 9c हमने पूरे numbers interchange कर लिए x minus y is equal to 3 आगा यह होगा second equation और यह था हमारा first equation now 1 plus 2 so x plus y is equal to 9 x minus y is equal to minus 3 so 2x is equal to 9 minus 3 6 so x is equal to 3 x की value का आगी 3 आगी so put x is equal to 3 in equation 1 रख देंगे हम so x plus y is equal to 9 होता है 3 plus y is equal to 9 y is equal to 9 minus 3 hence y is equal to 6 hence the original number is original number क्या था 10x plus y था 10 into 3 plus 6 30 plus 6 is equal to 36 36 वो number था जो हमें चाहिए था ठीक है तो यह था उसका answer इसके बाद है question number 8 question number 8 है in a triangle ABC measures of angle A is equal to sum of the measures of angle B and C measure of angle A जितना है वो B और C के इतना है so ratio of measures of angle B and C is 4 is to 5 B and C 4 is to 5 to find the measure of angle of a triangle so let angle A is equals to A angle B is equals to X angle C is equals to Y okay so angle A plus angle B plus angle C is equals to 180 क्योंके angles of a triangle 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 के सभी angles के addition 180 होती है so angle A plus X plus Y is equals to 180 उसके बाद है angle A is equals to X plus Y यह हमें question में देकर है given hence angle X sorry X plus Y plus X plus Y is equals to 180 hence 2X plus 2Y is equals to 180 hence X plus Y is equals to 90 ठीक है यह होगा हमारा first condition from second condition X by Y यह 4 by 5 देकर है इसलिए 5X is equals to 4Y means 5X minus 4Y अगर आप कर देते हो तो equal to 0 बसता है second so multiply equation 1 by 5 5 is equation 1 को multiply करेंगे यह equation को so 5X plus 5Y is equals to 450 यह होगा हमरा equation 3 now subtract equation 2 from 3 2 में से 3 को हम subtract करेंगे sorry 3 में से 2 को करेंगे यह easy जाएगा न so 5X plus 5Y is equals to 450 minus 5X minus 4Y is equals to 0 so 5X 5X cancel 5 plus 4 9Y is equals to 450 Y is equals to 450 upon 9 hence Y is equals to 50 okay so put Y is equals to 50 in equation 1 equation 1 मेरा केंगे X plus Y is equals to 90 X plus Y is equals to 90 X plus 50 is equals 90 hence X is equals to 40 so angle a is equals to X plus Y is equals to 50 plus 40 is equals to 90 hence angle a is equals to 90 degree angle b is equals to 40 degree and angle c is equals to 50 degree इस तरह से हम इसके answers निकाल सकते हैं इसके बात है question 9th 9th कहता है divide a rope of length 560 cm into 2 parts 560 cm की एक rope है उसको 2 parts में divide करना कैसे twice the length of the smaller part smaller part का जो double आप करोगे तो वो equal हो जाएगा 1 third of the larger part so find कि रही है length so let x be the length of smaller part and y be the length of larger part suppose larger part y है so x plus y is equal to 560 यह तो first condition यह तो दोनों की भी addition होगी है now 2x is equal to 1 by 3y smaller part का अगर आप double कर दोगे तो larger part का 1 third यह equal होगा यह होगा है हमारा second equation इसको हम थोड़ा सा solve करेंगे 2x is equal to y by 3 hence 6x 3 to the 6x minus y is equal to 0 यहने के originally यह second equation होगा so by 1 plus 2, 1 plus 2 करने के बाद x plus y is equal to 560 plus 6x minus y is equal to 0 7x is equal to 560 x is equal to 80 okay x is equal to 80 आ गया है put x is equal to 80 in equation 1 equation 1 में आप रख कर तो देखिए x plus y is equal to 560 हो गया न so 80 plus y is equal to 560 so y is equal to 560 minus 80 hence y is equal to 480 cm so length of larger part is equal to 480 cm and length of smaller part is equal to 80 cm ठीक है तो यह तो था question 9th अब last question के तरफ चलते है question number 10th in a competitive examination एक competitive examination हुई थी there were 60 questions वहाँ पर 60 questions थे correct answer अगर आप देते हो तो उसको 2 marks और incorrect answer लिए 1 mark आपके subtract हो जाएंगे येश्वन ने सभी question को आटियम किया और उसको total 90 marks मिले तो उसके कितने question wrong थे लिए हमें पूछा गया है so let x be correct answer and y be wrong answer ठीक है suppose ये correct answer है तो y अपने आप ही wrong answer consider हो जाएगा हमारे तरफ से so x plus y is equal to 60 हो गया और 2x minus y is equal to 90 हो गया अब ये 2x minus y is equal to 90 कियो right answer के लिए 2 mark plus हो जाएंगे और wrong answer के लिए 1 mark minus हो जाएगा ये करके उसको 90 मिले so from 1 plus 2 1 plus 2 करेंगे x plus y is equal to 60 plus 2x minus y is equal to 90 so 3x is equal to 150 hence x is equal to 50 ठीक है so put x is equal to 50 in equation 1 so 50 plus y is equal to 60 y is equal to 60 minus 50 hence y is equal to 10 y की value के आगी 10 so y ही था जो wrong answer था so yashvant got 10 wrong answers yashvant ने 10 answers का wrong answer दिया है 10 questions का इसलिए उसके marks reduce हो गया so students ही है था हमारा practice set 5.2 so हम मेरी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आपका मैं दिल से thank you कहता हूँ और मिलते हैं हम next वीडियो में इसी बारा मुझे support करते रहे till then bye